दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप भी Bank of India में एक नया खाता खुलवाने की सोच रहे हैं तो सारा डिटेल बताने वाला हूं कि आखिर Bank of India में एक नया खाता खुलवाने के लिए सेविंग अकाउंट या फिर जीरो अकाउंट खुलवाने के लिए आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए होगा, साथ ही साथ आपको कितने रुपए जमा करना होगा, कितने रुपए देना होगा, कितने रुपए अकाउंट में रखना होगा, कितने दिनों में आपको Atm Card मिलेगा, passbook आपको कब मिलेगा, चेकबुक आपको कब मिलेगा, सारा डिटेल आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों बात करें Bank of India account opening process का कि आखिर Bank of India में अकाउंट ओपन करने का प्रोसेस क्या है, डॉक्यूमेंट क्या है। तो बात करें सबसे पहले प्रोसेस का, तो प्रोसेस सिंपल है दोस्तों, आप चाहे तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं या फिर ऑफलाइन, बट आपको ब्रांच में जाना ही होगा। फॉर्म आप ऑनलाइन भर के जा सकते हैं लेकिन ब्रांच में आपको जाना ही होगा, या फिर ऑफलाइन डायरेक्ट आप ब्रांच में विजिट कर सकते हैं। अब हम बात करें डॉक्यूमेंट रिक्वायर का, सबसे पहले आखिर वो सेविंग अकाउंट हो या फिर जीरो अकाउंट हो, उसके लिए डॉक्यूमेंट क्या-क्या चाहिए। तो आपको सिर्फ आधार कार्ड, पैन कार्ड, दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो, बस यही तीन चीज़ चाहिए, इसके अलावा और भी कुछ नहीं चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि जैसे आप जाते हैं बैंक में तो प्रोसेस क्या है। तो प्रोसेस सिंपल है दोस्तों, आपको एक Account Opening का फॉर्म दिया जाएगा, उसको आपको फिल करना होगा और आपको जमा करना होगा। बट बहुत से मैक्सिमम 90% ब्रांच में ये हो गया है कि आपको फॉर्म भी उतना ज़्यादा नहीं फिल करना होगा, आपको अपना अंगूठा देना होगा, अंगूठे का निशान देना होगा। उसके बाद हम्म, सारा डिटेल आपका ऑनलाइन केवाईसी हो जाएगा आधार कार्ड के थ्रू, उसी के बेस पे आपका यहाँ पे खाता खुल जाएगा। ये तो हो गया डॉक्यूमेंट रिक्वायर आपको मैंने बता दिया, खाता खोलने का प्रोसेस आपको बता दिया। अब हम बात कर लेते हैं कि आपका Atm Card kitne din me आ जाएगा। तो दोस्तों बात करें Atm Card का, तो Atm Card आप अप्लाई करेंगे तो 15 दिनों के अंदर आपके रजिस्टर एड्रेस पे ही आ जाएगा। रजिस्टर एड्रेस यानी जो भी आपके आधार कार्ड में एड्रेस होगा वही एड्रेस आपके ब्रांच में रजिस्टर्ड होगा और उसी एड्रेस पे आपका Atm Card डिलीवर कर दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि passbook आपको कब मिलेगा। तो दोस्तों passbook आपको हैंड टू हैंड दिया जाएगा, क्योंकि अकाउंट आप खुलवाते हैं तो वहाँ पे आपका अकाउंट नंबर जनरेट हो जाता है, उसके बाद आपको कुछ पैसे जमा करने होते हैं, तो पैसा वो आपके अकाउंट में ही आ जाता है, बट उस पर passbook पे प्रिंट करके उसको आपको दे दिया जाता है। अब बात करें कि चेकबुक का, तो चेकबुक भी आपका 15 दिनों के अंदर आपके रजिस्टर एड्रेस पे ही आता है। उसके बाद एक और इम्पोर्टेंट बात है कि आपको खाता खुलवाने में कितना पैसा लगता है। तो दोस्तों खाता खुलवाने में कोई भी पैसा आपका नहीं लगता, खाता बिल्कुल बिना पैसे के खुलता है। अब वो बात करते हैं कि जैसे बोलते हैं कि हज़ार रुपये डालो, ये डालो, तो भाई वो डालोगे तो आपके अकाउंट में ही रहता है, ऐसा नहीं कि वो अकाउंट से कट जाता है, आपको आपके अकाउंट में ही रहता है, बाद में आप भले ही निकाल ले। बट एक चीज़ और आपको बता दूं कि अगर सेविंग अकाउंट है तो आपके अकाउंट में हज़ार रुपया होने ही चाहिए, जैसे कि मैं हमेशा आप रखिए, वरना आपका मतलब मिनिमम बैलेंस रिक्वायर्ड का चार्ज कटता है। लेकिन अगर आप जीरो अकाउंट खुलवाते हैं तो आप अकाउंट में रखिए पैसा या नहीं रखिए, कोई दिक्कत नहीं होता।
तो यही था इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको सारा डिटेल बता दिया। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.